नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं Devbhumi Mirror टीवी। आग के ढेर पर हमीरपुर बस स्टैंड या यूं कहें कि बारूद की ढेर पर हमीरपुर बस स्टैंड, तब भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। हमीरपुर बस स्टैंड पर हिमाचल पथ परिवहन निगम द्वारा संचालित डीजल पंप की सुरक्षा तीन बाल्टियों में भरी रेत और जंग लगे एक अग्निशमन यंत्र से की जा रही है। सरकार द्वारा निर्धारित सुरक्षा के मापदंड डीजल पंप से कोसों दूर हैं। हमीरपुर बस स्टैंड पर मौजूद डीजल पंप की भंडारण क्षमता 11000 लीटर की है। बस स्टैंड पर चल रहे इस डीजल पंप को बिल्कुल सुरक्षित नहीं कहा जा सकता। इस डीजल पंप को एनओसी देने वाले अधिकारियों पर तो सवाल उठेंगे। क्या अधिकारियों ने एनओसी देते समय नियमों की जांच पड़ताल की थी या बेहोशी की हालत में ही एनओसी जारी कर दी गई? जानकारी के अनुसार पंप के 100 मीटर के दायरे में कोई रिहायशी मकान नहीं होना चाहिए। ये जांच का विषय है कि इस पंप को एनओसी कहां से मिली और अगर पंप के पास एनओसी नहीं है तो यह पंप सुचारू रूप से चलाया कैसे जा रहा है। डीजल पंप की सुरक्षा को लेकर पुख्ता प्रबंध न होने के कारण अगर कोई घटना घट जाती है तो यह बात सोचकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि वह दृश्य कितना भयावह होगा। इसकी कल्पना मात्र से ही रूह कांप उठती है। दर्शकों को बता दें कि हिमाचल परिवहन निगम की सैकड़ों बसें डीजल भरवाती हैं और अपने गंतव्य की ओर प्रस्थान करती हैं और अधिकतर बसें बस स्टैंड पर ही खड़ी रहती हैं। हजारों यात्रियों से खचाखच भरा रहने वाला हमीरपुर का बस स्टैंड पहले ही जाम के बोझ तले दबा रहता है, ऊपर से डीजल पंप का खतरा भी सिर पर मंडराता रहता है। Devbhumi Mirror की टीम निगम के अधिकारियों से विनती करती है कि आप बस स्टैंड पर मौजूद यात्रियों और आसपास के रिहायशी क्षेत्र में रहने वाले लाखों लोगों की ज़िंदगी से ना खेलें। और हम अधिकारियों के ध्यान में एक बात और लाना चाहते हैं कि अगर डीजल पंप पर अग्निकांड की घटना घटित होती है तो आग में घी का काम यहां पर खड़े या दोपहिया वाहन भी करेंगे। हमीरपुर बस स्टैंड से Devbhumi Mirror के लिए कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं राजेश कुमार खन्ना, धन्यवाद।